नमस्कार साथियों, मैं अजीत वादे के मुताबिक नंबर सिस्टम के पार्ट टू वीडियो में हाजिर हूं। तो आप लोगों से दोस्तों रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने जिस तरह पहले वीडियो को देखा था उसी तरह इस वीडियो को देखिएगा ताकि हमारा भी मनोबल ऊंचा हो जाए। अगर वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों हम लोग नंबर सिस्टम का पार्ट वन पढ़ चुके हैं। जिन भाइयों और बहनों ने पार्ट वन को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर वहां से जनरली उस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों। तो आइए हम लोग कुछ क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे पार्ट टू में, और यह बहुत इंपॉर्टेंट है हम हमें एग्जाम की दृष्टि दोस्त से। तो आइए आपके स्क्रीन पर आज का पहला क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, देखिए पहला हम लोग का टाइप में पढ़े थे और ये टाइप नंबर टू है दोस्तों, किरण पब्लिकेशन का टाइप ये टू है। और इसमें सबसे पहला क्वेश्चन दिया है कि यदि किसी संख्या को एक सौ इक्कीस से विभाजित किया जाए तो शेषफल पच्चीस आता है, यदि उसी संख्या को ग्यारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल कितना होगा दोस्तों। तो इसको दोस्तों हम लोग बस ट्रिक के माध्यम से सीखेंगे, हम लोग यहाँ पे प्रोसेस इसका नहीं सीखेंगे, हम लोग बस इसका ट्रिक के माध्यम से सीखेंगे कि जब किसी संख्या को एक सौ इक्कीस से विभाजित किया जाता है तो शेषफल पच्चीस आता है, उसी संख्या को ग्यारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल कितना आएगा। जनरली जो दोस्तों हम लोग का रिमाइंडर बच रहा है ना, जो शेषफल बच रहा है पच्चीस बच रहा है, कितना बच रहा है पच्चीस। और फिर कह रहा है कि उसी संख्या को ग्यारह से विभाजित किया जाए तो उस संख्या तो हमें मालूम नहीं है दोस्तों, तो वह संख्या तो मालूम हमें है नहीं दोस्तों। हम लोग क्या करेंगे, रिमाइंडर में ही ग्यारह से क्या करेंगे, हम लोग रिमाइंडर में ही ग्यारह से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, तो हमें मालूम चल जाएगा कि शेषफल क्या होगा दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे ग्यारह दूना के बाईस और पच्चीस में से बाईस घटेगा दोस्तों तो यहाँ पे क्या आएगा, तीन बचेगा। यानी जब उसी संख्या को ग्यारह से डिवाइड किया जाएगा तो रिमाइंडर यहाँ पे क्या मिलेगा, तीन मिलेगा दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों कह रहा है कि जब किसी संख्या को आठ सौ निन्यानवे से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर क्या बचता है, थर्टी थ्री बचता है। क्या बचता है, रिमाइंडर थर्टी थ्री बचता है। फिर कह रहा है कि यदि उसी संख्या को उनतीस से भाग दें तो रिमाइंडर क्या आएगा, यानी शेषफल क्या आएगा। तो देखिए हम लोग ये हम लोग का जो रिमाइंडर बच रहा था उसी में हम लोग क्या करेंगे, उनतीस से भाग दे देंगे, यानी उनतीस से भाग दे देंगे। तो यहाँ पे क्या बचेगा, देखिए उनतीस दूना के होता है दोस्तों अंठावन, और अंठावन जब घटाएंगे तिरसठ में से दोस्तों तो बचेगा हमें क्या, पाँच बचेगा। यानी हमें क्या रिमाइंडर मिला, पाँच मिला। तो जब उस संख्या को उनतीस से डिवाइड किया जाएगा तो रिमाइंडर क्या मिलेगा हमें, पाँच मिल जाएगा। ठीक है, अगला एक जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है ना कि भाजक भागफल का पच्चीस गुना है और शेषफल का पाँच गुना है, यदि भागफल सोलह हो तो भाज्य ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए हमें दे रखा है दोस्तों भागफल, तो भागफल यहाँ पे दोस्तों, भागफल यहाँ पे जो दे रखा है दोस्तों सोलह दे रखा है। कितना दे रखा है, सोलह। और ऊपर सवाल में कह रहा है कि भाजक जो है भागफल का पच्चीस गुना है, तो यहाँ पे हम लोग का भाजक जो प्राप्त होगा दोस्तों ना, भाजक जो प्राप्त होगा दोस्तों यहाँ पे सोलह और इसका क्या हो जाएगा पच्चीस गुना, मतलब भागफल का क्या है पच्चीस गुना है। और कह रहा है कि शेषफल का पाँच गुना, तो दोस्तों शेषफल का जब पाँच गुना है तो शेषफल का का शेषफल क्या होगा, इसका एक बटा पाँच गुना होगा। तो देखिए यहाँ पे शेषफल जब हम लोग निकालेंगे दोस्तों, क्या निकालेंगे, शेषफल, तो ये जो होगा ना भाजक दोस्तों क्या होगा, जो होगा भाजक इसका क्या होगा एक बटा ये पाँच गुना होगा। क्या होगा, एक बटा के पाँच गुना। जब इसको कटाएंगे दोस्तों तो पाँच पचे पच्चीस और सोलह पंजे क्या होगा अस्सी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हम लोग का शेषफल अस्सी आ जाएगा। अब हमको मालूम हो गया, भाजक मालूम हो गया दोस्तों, और क्या शेषफल मालूम हो गया और भागफल मालूम हो गया, तो क्या हम लोग भाज्य नहीं निकाल सकते हैं दोस्तों, निकाल सकते हैं बिल्कुल। तो क्या होता है दोस्तों, भाज्य बराबर होता है दोस्तों भाजक गुणते भागफल और प्लस क्या होता है दोस्तों शेषफल होता है। तो देखिए यहाँ पे भाज्य हमें निकालना है, तो भाजक हमें मालूम है दोस्तों ये सोलह गुणते पच्चीस, जब इसमें आप गुणा करिएगा तो आ जाएगा हमें कितना, ये चार सौ आ जाएगा, कितना आ जाएगा चार सौ, और ये कितना है दोस्तों सोलह है। ठीक है, ये कितना है सोलह है और प्लस रिमाइंडर यहाँ पे क्या है अस्सी है। तो जब इसमें आप गुणा करिएगा तो सोलह चौके होता है दोस्तों चौंसठ और प्लस कितना अस्सी, जब इन दोनों को जोड़ दीजिएगा तो चौंसठ सौ क्या आ जाएगा अस्सी, यही हमें क्या हो जाएगा भाज्य हो जाएगा। ठीक है, तो हमें उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों। कह रहे हैं ना कि जब किसी संख्या को छप्पन से भाग देते हैं, जब किसी संख्या को छप्पन से भाग देते हैं तो शेष उनतीस प्राप्त होता है। जब किसी संख्या को छप्पन से भाग देते हैं तो शेष उनतीस प्राप्त होता है। यदि इसी संख्या को आठ से भाग दें तो शेषफल क्या होगा दोस्तों। फिर उसी टाइप का क्वेश्चन है दोस्तों। तो हम लोग क्या करेंगे, उनतीस में आठ से डिवाइड कर देंगे तो आठ तिरी के चौबीस होता है दोस्तों, आठ तिरी के चौबीस होता है, और उनतीस में से जब चौबीस को निकाल देंगे तो हमें रिमाइंडर क्या मिलेगा दोस्तों, पाँच मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, पाँच मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसका ये राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों कह रहे हैं ना कि जब किसी संख्या को बावन से भाग देने पर शेषफल पैंतालीस आता है। जब किसी संख्या को बावन से भाग देते हैं तो शेषफल क्या आता है, पैंतालीस आता है। यहाँ पे शेषफल क्या बच रहा है दोस्तों, पैंतालीस बच रहा है। और उसी संख्या को कह रहे हैं ना कि तेरह से भाग दें तो क्या रिमाइंडर बचेगा। तो देखिए इसमें हम लोग क्या कर देंगे, तेरह से भाग दे देंगे तो तेरह तिया उनतालीस होता है दोस्तों, और पैंतालीस में से उनतालीस घटा देंगे दोस्तों तो क्या बचेगा, यहाँ पे रिमाइंडर जो बचेगा छः बचेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों देखिए, छठवां क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत मज़ेदार का क्वेश्चन है। और कह रहे हैं ना कि विभाजन के किसी प्रश्न में भाजक जो है भागफल का चार गुना है तथा शेषफल का तीन गुना है। यदि शेषफल चार है तो क्या भाज्य निकालना है दोस्तों। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं। कह रहे हैं ना दोस्तों पहले कि भाजक भागफल का चार गुना, तो हमें भागफल मालूम नहीं है दोस्तों। अगर हम लोग मान लेते हैं कि माना भागफल भागफल दोस्तों यक्स है, तो हमें भाजक क्या हो जाएगा, भाजक हो जाएगा दोस्तों, जो कह रहा है भाजक जो है ना भागफल का चार गुना यानी चार यक्स हो जाएगा। ठीक है, तथा शेषफल का तीन गुना दोस्तों, जो भाजक है शेषफल का तीन गुना है, तो मैं बात करूं शेषफल की तो शेषफल क्या होगा, भाजक का एक बटा तीन होगा दोस्तों। तो भाजक हमें क्या है चार एक्स है, इसका एक बटा ये तीन क्या हो जाएगा, शेषफल हो जाएगा। तो हमें दे रखा है कि शेषफल यदि चार हो तो शेषफल की जगह पे मैं चार रख दूं तो ये मिलेगा चार एक्स और बटा में तीन, और जब मैं चार से चार कटा दूं तो यहाँ पे एक बचेगा और इसका इसमें गुणा होगा दोस्तों तो तीन कम तीन, तो ये आ जाएगा x बराबर कितना तीन। या हमें क्या मालूम हो गया दोस्तों, भागफल हमें मालूम हो गया। तो मैं अब भाज्य बराबर दोस्तों लिखूं, ठीक है, भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणते भागफल और प्लस क्या होता है दोस्तों, शेषफल होता है। तो हमें भाज्य ज्ञात करना है दोस्तों। तो भाजक हमें देखिए, भाजक यहाँ पे x की वैल्यू तीन आया, तो मैं कह दूं तो चार तीन क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बारह रख दूं और भागफल कितना आया दोस्तों, भागफल हम लोग x माने थे और x की वैल्यू क्या आया, तीन आया, और शेषफल क्या दे रखा है चार। तो बारह तीन के छत्तीस होता है और छत्तीस में चार जोड़ देंगे दोस्तों, हम लोग का ये चालीस मिल जाएगा। ठीक है, तो हमें उम्मीद है कि आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया दोस्तों तो वीडियो को आप रिवाइज करके जनरली आप देख सकते हैं। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर सात इसी प्रकार का एक है दोस्तों, बहुत मज़ेदार का क्वेश्चन है। आप लोग इस वीडियो को अगर लास्ट तक देखते हैं दोस्तों तो आप विभिन्न प्रकार के क्वेश्चनों को आसानी से कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, कह रहा है ना क्वेश्चन नंबर सात कि दो संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर है, दो संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर है तथा बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल पंद्रह है, तो संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। आइए दोस्तों हम लोग देखते हैं ना। देखिए कह रहा है कि जब दो संख्याओं को गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर तो बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल यहाँ पे पंद्रह प्राप्त होता है, तो संख्याओं का योग। तो मान लेते हैं दोस्तों कि बड़ी संख्या माना बड़ी संख्या यक्स हो गया और छोटी संख्या दोस्तों मान लेते हैं क्या y, ठीक है। कह रहा है कि दोनों का गुणनफल ना जो है दोस्तों यक्स गुणते y बराबर यहाँ पे तिरानवे सौ पचहत्तर दे रखा है, तिरानवे सौ पचहत्तर दे रखा है। कह रहा है कि जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग दिया जाता है तो भागफल क्या आता है, पंद्रह बचता है। तो दोस्तों जब बड़ी संख्या दोस्तों x है और ये छोटी संख्या क्या है y है, जब इससे डिवाइड किया जाता है तो हमें क्या प्राप्त होता है, यहाँ पे पंद्रह प्राप्त होता है। मैं कह दूँ दोस्तों ये नीचे है, यहाँ पे जाएगा तो क्या होगा, ऊपर होगा, तो x बराबर ये हो जाएगा पंद्रह और y। और देखिए हम लोग इसको समीकरण नंबर एक मान लेते हैं और इसको समीकरण नंबर क्या मान लेते हैं, दो मान लेते हैं। तो समीकरण एक का मान समीकरण क्या रखते हैं, दो में रखते हैं दोस्तों। तो x की जगह क्या रख दूं मैं, पंद्रह के y। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह वाई और गुणते पहले से यहाँ पे y है, ठीक है, बराबर तिरानवे सौ क्या है यहाँ पे पचहत्तर। और देखिए y का y में गुणा होगा दोस्तों तो ये हो जाएगा y square और ये पंद्रह का y square, ठीक है, बराबर तिरानवे सौ क्या पचहत्तर, ठीक है। इधर क्या है गुणा दोस्तों, इसको इधर भेज देंगे तो हो जाएगा भाग, तो y square बराबर तिरानवे सौ पचहत्तर और बटा में पंद्रह। अब इसको डिवाइड करिएगा तो पंद्रह छः का होता है दोस्तों नब्बे, बचेगा तीन तो हो जाएगा सैंतीस, और पंद्रह दूना के होगा यहाँ पे तीस, बचेगा सात, तो पंद्रह पचे क्या होगा दोस्तों पचहत्तर। तो वाई स्क्वायर बराबर दोस्तों यहाँ पे प्राप्त हो गया हमें छः सौ पच्चीस। जब y का मैं मान निकालूं तो y बराबर क्या निकलेगा, करणी में छः सौ पच्चीस और ये निकलेगा तो y बराबर क्या निकलेगा, यहाँ पे छः सौ पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है पच्चीस, ठीक है। तो y बराबर क्या आ गया हमें पच्चीस आ गया। मैं अब अगर x का मान निकालना चाहूँ दोस्तों तो इसमें मैं रख सकता हूँ, इस वाले समीकरण में मैं रख सकता हूँ। तो x बराबर यहाँ पे पंद्रह और गुणते कितना पच्चीस। देखिए दोस्तों जब इनका आपस में गुणा किया जाएगा तो ये आ जाएगा तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। और हमें लास्ट में पूछा था संख्याओं का योग, तो संख्याओं का योग यानी x plus क्या y, ठीक है। x की वैल्यू हमें दे रखा था कितना यहाँ पे तीन सौ पचहत्तर, ठीक है, और y की वैल्यू क्या दे रखा है यहाँ पे हम लोग का पच्चीस दे रखा है, क्या दे रखा है यहाँ पे पच्चीस। जब जोड़ देंगे दोस्तों ना तो ये हो जाएगा कितना चार सौ। यही हम लोग का क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमें उम्मीद है कि आप लोगों के यह समझ में आ गया होगा, ठीक है। आइए दोस्तों आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आठवां है दोस्तों, देखिए आप लोग कह रहे हैं ना कि किसी संख्या को अड़सठ से भाग देने पर भागफल जो है ना दोस्तों दो सौ उनहत्तर और शेषफल शून्य आता है, ठीक है ना।
भागफल दो सौ उनहत्तर और शेषफल क्या आता है, शून्य आता है। यदि इसी संख्या को सड़सठ से भाग दें तो शेषफल क्या आएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पे दो सौ पे दो सौ उनहत्तर क्या प्राप्त हो रहा है, भागफल और शेषफल शून्य प्राप्त होता है। यदि इसी संख्या को सड़सठ से भाग दें दोस्तों तो यहाँ पे शेषफल क्या प्राप्त होगा। तो इसमें आप भाग दीजिएगा दोस्तों, किससे, सड़सठ से। किससे भाग दीजिएगा, सड़सठ से। तो देखिए ये कई बार जाएगा दोस्तों, इसमें चार बार जाएगा। देखिए सात चौक अट्ठाईस और छः चौके चौबीस और दो छब्बीस, यानी दो सौ उनहत्तर में से दो सौ अड़सठ को घटाइएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक बचेगा। यानी रिमाइंडर यहाँ पे हमें क्या प्राप्त हो रहा है दोस्तों, एक प्राप्त हो रहा है। ठीक है, आइए नौवां क्वेश्चन जो है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कह रहा है कि यदि किसी संख्या को छः से विभाजित करने पर शेषफल तीन आता है तो उसी संख्या को उसी संख्या के वर्ग को छः से विभाजित करने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा। दोस्तों यह S S C C G L हमें दो हज़ार पाँच में पूछा गया क्वेश्चन है और इस प्रकार के क्वेश्चंस हमें हर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं दोस्तों। कह रहे हैं ना कि यदि किसी संख्या को छः से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन आता है, उसी संख्या के वर्ग को, तो अब जब वर्ग कहेगा दोस्तों तो हम लोग जो यहाँ पे देखिए जो रिमाइंडर बच रहा था उसमें भाग दे रहे थे, अब इसमें जो रिमाइंडर है इसका वर्ग में हम लोग क्या करेंगे, भाग देंगे। यानी रिमाइंडर यहाँ पे तीन बच रहा है तो तीन का वर्ग में हम लोग क्या करेंगे, छः से भाग देंगे। यानी यहाँ पे ये नौ हो जाएगा और नौ में छः से भाग देंगे दोस्तों तो फिर यहाँ पे रिमाइंडर क्या मिलेगा हमें, तीन ही प्राप्त होगा दोस्तों। ठीक है, तो हमें उम्मीद है दोस्तों कि इस प्रकार के आप क्वेश्चनों को समझ गए होंगे। आइए मैं एक और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर लाता हूं दोस्तों। देखिए जो क्वेश्चन नंबर चौदह है इसी प्रकार का है। आप जितने भी क्वेश्चंस हैं आप उनको करिए, अगर नहीं आता है दोस्तों मैं बेस बताने आया था और बता दिया, और जितने भी नहीं आते हैं तो आप कमेंट करिए, अगला वीडियो अगर बनाना पड़े उस पर तो मैं बनाऊँगा। ठीक है, देखिए कह रहा है कि जब किसी संख्या को पाँच से विभाजित कर, कर देने से, ठीक है ना, शेषफल तीन रहता है, यदि उसी संख्या के वर्ग को पाँच से विभाजित किया जाएगा तो रिमाइंडर क्या आएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जब पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन रहता है। ठीक है ना, तो कह रहा है कि उसी संख्या के वर्ग को, तब इसका वर्ग कर देंगे दोस्तों, किसका, तीन का, और इसको क्या करेंगे, पाँच से विभाजित कर देंगे। तो तीन का वर्ग होता है नौ दोस्तों, और पाँच से जो डिवाइड किया जाएगा तो पाँच एक कम पाँच, यानी नौ में से पाँच जाएगा तो क्या बचेगा, चार बचेगा। ये क्या हो जाएगा, हमें शेषफल प्राप्त हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप आसानी से कर सकते हैं। हमें उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को थोड़ा सा आप शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी को जरूर प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।